सो दोस्तों, इस वीडियो में हम बताएंगे कि जियो पास प्लस से jio के new jio SIM चालू कैसे करेंगे Jio digital kyc से। अगर आप लोग नहीं जानते हैं कि Jio digital kyc से jio का new jio SIM चालू कैसे करेंगे तो इसका कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में देंगे। तो सबसे पहले इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। तो सबसे पहले आप अपने जियो पास प्लस को आपका यूजर आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन करेंगे। उसके बाद आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, तो आपको ऊपर थ्री लाइन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ Jio digital kyc पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर मोबिलिटी आपको सिलेक्ट करके डन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपका दो गो ऑप्शन शो हो रहा है, तो आपको यहाँ फर्स्ट वाला को सिलेक्ट रहने देना है, क्योंकि कस्टमर का आधार कार्ड का क्यूआर कोड अगर स्कैन होता है तो आपको फर्स्ट वाला सिलेक्ट रहने देना है। अगर उसका क्यूआर कोड स्कैन नहीं होता है तो आपको यहाँ सेकंड वाला को चूज करना है। अगर कस्टमर का आधार कार्ड का क्यूआर कोड स्कैन नहीं होता है या कस्टमर के पास आधार कार्ड नहीं है, अगर उसके पास वोटर आईडी कार्ड है तो उससे भी आप सिम चालू कर सकते हैं। उसके लिए आपको यहाँ दूसरा वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है। अगर आप लोग नहीं जानते हैं कि वोटर कार्ड से किसी भी कस्टमर का jio SIM चालू कैसे करेंगे तो इसका भी कंप्लीट वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन और आई बटन पर दिया हुआ है, आप जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं।
तो इस वीडियो में हम बताएंगे कि कैसे कस्टमर का आधार कार्ड का क्यूआर कोड स्कैन करके jio SIM चालू कर सकते हैं। तो ये स्कैन करने के लिए कस्टमर का आधार कार्ड सबसे पहले आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। तो कस्टमर का आधार कार्ड का क्यूआर कोड को आप कुछ इस तरह से स्कैन करेंगे। जैसे सक्सेसफुली स्कैन हो जाएगा तो आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद आपको नीचे यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर कस्टमर का आधार कार्ड का फ्रंट साइड और नीचे बैक साइड अपलोड करना होगा। तो फ्रंट साइड अपलोड करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद आधार कार्ड का फ्रंट साइड का फोटो आपको कुछ इस तरह से यहाँ पर क्लिक करके कैप्चर कर लेना है। आपको लगता है कि कस्टमर का आधार कार्ड का फोटो जो है वो सही आया है, उसका कोई भी कॉर्नर कट नहीं हुआ है, तो आपको सिंपली यहाँ यूज this photo पर क्लिक करना है। उसके बाद ऊपर यहाँ कट के निशान पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर कस्टमर का आधार कार्ड का जो फ्रंट साइड का फोटो है अपलोड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ नीचे पर क्लिक करके कस्टमर का आधार कार्ड का बैक साइड का फोटो आपको कुछ उस तरह से ले लेना है। यहाँ पर आधार कार्ड का फ्रंट साइड और बैक साइड दोनों फोटो अपलोड हो चुका है। उसके बाद आपको यहाँ नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद फिर से दोबारा आप नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर कस्टमर का जो लाइव फोटो है वो लेना है। तो कस्टमर का लाइव फोटो लेने के लिए सबसे पहले कस्टमर का जो बैकग्राउंड होगा, जहाँ पर आप फोटो लेंगे उसका जो बैकग्राउंड होगा वह वाइट होना चाहिए, तभी फोटो कैप्चर होगा, नहीं तो नहीं होगा। इस तरह से आपको कस्टमर का लाइव फोटो यहाँ पर कैप्चर कर लेना है। कैप्चर आप तभी कर पाएंगे जब इसका चारों पट्टी ग्रीन होगा, तभी आप इसका फोटो कैप्चर कर पाएंगे। तो यहाँ पर चारों पट्टी ग्रीन हो चुका है, तो सिंपली आपको नीचे कैप्चर पर क्लिक करना है। यहाँ पर कस्टमर का फोटो सही से आ चुका है। उसके बाद ऊपर कट के निशान पर क्लिक करना है। उसके बाद नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद एजेंट का अपना लाइव फोटो लेना है, जिसके नाम पर जियो पास प्लस का यूजर आईडी है उसको अपना लाइव फोटो लेना है। यहाँ पर अपना लाइव फोटो लेने के लिए आपका बैकग्राउंड वाइट नहीं होना चाहिए, मतलब कोई भी बैकग्राउंड में आप अपना लाइव फोटो ले सकते हैं।
सिंपली आपको चारों पट्टे ग्रीन होगा तभी आपका फोटो कैप्चर होगा, नहीं तो नहीं होगा। तो फोटो कैप्चर करने के लिए आपको नीचे पर क्लिक करना है। यहाँ पर एजेंट का लाइव फोटो कैप्चर हो चुका है। उसके बाद आपको ऊपर कट के निशान पर क्लिक करना है। उसके बाद नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पर कस्टमर के सभी डिटेल्स यहाँ पर आपकी शो होने लगेगी। अगर कस्टमर का आधार कार्ड का क्यूआर कोड स्कैन करते हैं तो यहाँ पर ऑटोमेटिक ही कस्टमर का आधार कार्ड का सभी डिटेल्स ले लेता है। यहाँ पर मान लीजिए कोई भी डिटेल्स नहीं लेता है, जैसे कि यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ नहीं लिया है, तो आधार कार्ड को देखते हुए आपको मैनुअली यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर कस्टमर का एक मोबाइल नंबर डालना है जिसमें एक ओटीपी आएगा अभी। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करके रिलेशन सेलेक्ट कर देना है कि ये मोबाइल नंबर कस्टमर का किसका है। उसके बाद आपको नीचे आना है। उसके बाद नीचे यहाँ पर लिखा हुआ है अदर मोबाइल कनेक्शन, मतलब कस्टमर के नाम से अगर कोई मोबाइल नंबर है, मतलब सिम चालू है, तो यस पर क्लिक करना है। अगर नहीं है तो नो पर क्लिक करना है। अगर यस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कस्टमर का कौन सा सिम है उसको ऐड करना है। उसके बाद यहाँ ओके पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको चेक बॉक्स पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो आप अगर न्यू सिम चालू करेंगे तो आपको यहाँ प्रीपेड सेलेक्ट करना है। उसके बाद सभी प्लान यहाँ पर शो होने लगेगा। तो कस्टमर जो प्लान चाहता है उस प्लान को आप यहाँ से सिंपली सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर कोई एक से लेके पाँच तक नंबर डाल देना है। तो चलिए हम यहाँ से वन से लेके फाइव तक नंबर डाल देते हैं। नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पर ओके पर क्लिक करना है। ओके पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो कस्टमर को आप जिस सिम को देंगे उसका क्यूआर कोड को आपको स्कैन करना है। तो स्कैन करने के लिए सिंपली आपको यहाँ स्कैन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद कस्टमर को जो सिम देंगे उसका क्यूआर कोड को आप कुछ इस तरह से स्कैन करेंगे। स्कैन करेंगे तो सभी डिटेल्स यहाँ पर ऑटोमेटिकली ले लेगा और कस्टमर के नंबर जो कौन सा जनरेट होगा वो नंबर आपका यहाँ पर शो होने लगेगा। उसके बाद आपको पूछ रहा है नीचे यहाँ पर कस्टमर जो है वो हैंडीकैप है, विकलांग है, तो येस पर क्लिक करना है। येस पर क्लिक करेंगे तो उसका सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना होगा। तो यहाँ पर नहीं है तो नो को आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर कस्टमर का सभी डिटेल्स शो होने लगेगा। तो आपको यहाँ नीचे चेक बॉक्स पर क्लिक करना है। उसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करना है। प्रोसीड पर जैसे क्लिक करेंगे तो आप कस्टमर का जो एक अल्टरनेट मोबाइल नंबर डाले थे उस नंबर पर एक ओटीपी आया है, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करके आपको नीचे ओके पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके लापो नंबर पर एक ओटीपी आया है, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डालना है। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करके आपको नीचे ओके पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आईसीसी आईडी आपको नंबर डालना है, मतलब लास्ट का आपको फाइव डिजिट नंबर डालना है। लास्ट का एक अंक छोड़ के उसके बाद फाइव अंक डालना है लास्ट का, मतलब लास्ट से आप छः को अंक लेंगे तो लास्ट में सबसे लास्ट में जो एक अंक है उसको छोड़ के आपको पाँच अंक यहाँ पर डाल देना है।
उसके बाद वैलिडेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका ओटीपी वैलिडेशन सक्सेसफुली हो चुका है। उसके बाद आपको नीचे यहाँ प्रोसीड पर क्लिक करना है। प्रोसीड पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको सिंपली क्या करना है, एक बार बैक बटन पर प्रेस करना है। उसके बाद आपको छोड़ देना है। यहाँ पर कस्टमर का सभी डिटेल्स यहाँ पर एक एक करके अपलोड होने लगा है। यहाँ पर आपका सभी डिटेल्स कुछ इस तरह से अपलोड हो जाएगा। अपलोड होने के बाद यहाँ पर आपको कस्टमर के नया जो सिम चालू कर रहे हैं उसमें आपको रिचार्ज करने के लिए बोलेगा। तो आप जो भी एफ आर सी सेलेक्ट किए हैं वो आपका यहाँ पर शो होगा। तो आपको यहाँ कैश पर क्लिक करना है। कैश पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ नीचे डन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर कस्टमर का जो नंबर का रिचार्ज है वो सक्सेसफुली हो जाएगा और कस्टमर का जो सिम है वो पाँच मिनट के अंदर चालू हो जाएगा। जैसे कस्टमर टेली वेरिफिकेशन करेगा तो उसके नंबर पर ऑटोमेटिक ही रिचार्ज चल जाएगा। उसके बाद आपका कमीशन आपको मिल जाएगा। तो कुछ इस तरह से आप अपने जियो पास प्लस से Jio digital kyc के मदद से न्यू jio SIM चालू कर सकते हैं। और ये जानकारी कैसी लगी नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल में कर दीजिए इस तरह के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।